Hello everyone, welcome once again और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। आप लोगों की बहुत डिमांड आ रही थी कि मैम मैथ का पेपर जो है करा दीजिए प्लीज़, तो मैंने इसीलिए इसको लिया है फटाफट और इसको हम बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत समझ के करेंगे, इतना ज़्यादा टफ नहीं आता है। अगर आपका मैथ ज़रा सा भी ठीक है तो आप आराम से इसको कर लोगे। ओके, सबसे पहले तो आपको हमेशा अपने अंदर एक मन में अपने एक पॉजिटिविटी बना के रखनी है कि नहीं मैं कर सकती हूँ। जब आपके अंदर आप मानोगे ना आसान है, तभी आपका जो सबकॉन्शियस माइंड है वो भी चीज़ों को आसान मानता है और फिर हम उसी तरीके से चीज़ों पे रिएक्ट करते हैं। तो हमेशा पॉजिटिव रहिए, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास को, जो कि है आपकी किसकी, मैथमेटिक्स की। इसमें हम फिफ्टीन क्वेश्चन अभी करेंगे जो कि आपके न्यूमेरिकल से रिलेटेड है और उसके बाद हम फिफ्टीन क्वेश्चन इसके करेंगे बाद में, जो कि आपके पेडागॉजी होगी मैथ की, उसको हम देखेंगे। ओके, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं, देखेंगे हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पर। अब क्या कह रहे हैं, यदि आपके पास तीन सिक्के एक रुपए के, यानी कि आपके पास कितने हैं, तीन सिक्के हैं एक रुपए के, तो आपके पास कितने रुपए हो गए, तीन रुपए हो गए। ओके, कुछ चीज़ों के समझते हुए चलना, क्योंकि मुझे यहाँ पे जो लिखने का काम है वो अपनी फिंगर से ही करना पड़ेगा, तो इसलिए मैं जो मैं बोल रही हूँ उसको आप ज़्यादा रिलेट करना चीज़ों से, क्योंकि हर चीज़ यहाँ पे लिख पाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो आपने क्या देखा यहाँ पर कि आपके पास तीन सिक्के हैं एक एक रुपए के, तो आपके पास कितने रुपए हो गए, तीन रुपए हो गए। ओके, उसके बाद हमने देखा दो सिक्के हैं दो रुपए के, यानी कि दो सिक्के हैं आपके पास दो दो रुपए के, तो आपके पास कितने रुपए हो गए, चार रुपए हो गए यहाँ पे, है ना। उसके बाद आपके पास एक सिक्का है कितने का, टेन रुपीज़ का, यानी कि दस रुपए का। हमें किसी को क्या करने हैं, फोर्टीन रुपये देने हैं, यानी कि चौदह रुपये आपको किसी को देने हैं। तो ये हमसे पूछ रहे हैं कि आप कितने तरीकों से उसको दे सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास कितने रुपए, टोटल रुपए हमारे पास सेवनटीन है। कितने हैं, सेवनटीन, दस, चार और तीन। अभी हमें देने हैं किसी को कितने, चौदह रुपए। तो हम एक तरीके से क्या, दस तो हमारे पास देखो एक ही है, तो दस तो हमें देना ही देना पड़ेगा। उसके बाद हमारे पास एक एक रुपए के कितने सिक्के हैं, तीन सिक्के हैं और दो दो रुपए के दो सिक्के हैं। ऐसा कर सकते हैं, दस का एक दे दो, उसके बाद दो दो रुपए वाले दोनों सिक्के दे दो, ठीक है, हो जाएगा आपका। या आप क्या कर सकते हो यहाँ पर, यहाँ पे टेन रुपीज़ को दे सकते हो, उसके बाद आप क्या कर सकते हो, दो रुपए का एक सिक्का दे सकते हो और वन वन रुपीज़ के दो नोट, मतलब दो सिक्के इसमें दे सकते हो। तो आप कितने तरीके से यहाँ पर दे सकते हो इसको, दो तरीके से आप इस चीज़ को वहाँ पर फोर्टीन रुपये आप दो तरीके से, क्योंकि आपके पास दस का तो एक ही सिक्का है ना, अब आप चेंज कितना कर सकते हो, एक और दो, दो बार चेंज कर सकते हो, तो यानी कि दो तरीके ही हैं आपके पास। और अगर दोबारा फिर करोगे तो वो आपका रिपीटेशन उसमें हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन जो आपका सही होगा कौन सा, सेकेंड सही हो जाएगा, ठीक है। चीज़ों को समझने का ज़्यादा प्रयास कीजिएगा, ओके, क्योंकि ये मैथ है और मैथ में कॉन्सेप्ट्स भी बहुत सारे यहाँ पे लगते हैं। देखेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है इसमें, एक मोबाइल फ़ोन के कीपैड में दी गई संख्याओं को यदि गुणा किया जाए तो गुणनफल क्या होगा। देखो इसमें कुछ जो क्वेश्चंस आपके आते हैं वो आपके अंडरस्टैंडिंग बेस्ड, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड तो आपका पूरा पेपर ही आता है, बट मैथ में भी देखना किस तरीके से। बहुत सारे बच्चे जिन्हें कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा वो क्या करेंगे, one into two into three इस तरीके से करते रहेंगे। और स्मार्ट पढ़ाई क्या होती है, आपको पता है कि जहाँ पर भी जीरो से किसी को मल्टीप्लाई होता है तो वो जीरो हो जाता है। आपने देखा होगा मोबाइल के कीपैड में आपका जीरो भी शामिल होता है, तो जहाँ जीरो शामिल है तो आपका ऑप्शन सीधा सीधा चार हो जाएगा, आपको बिल्कुल भी यहाँ पे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं थी। तो इस तरीके से आप स्मार्टली अपने क्वेश्चंस को वहाँ पर सॉल्व कर सकते हो, और ये आप कर तभी पाओगे जब आपने बहुत सारी प्रैक्टिस की होगी। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ अपने हर वीडियो में कि प्रीवियस ईयर को इतना प्रैक्टिस कर लो कि अगर उस टाइप का कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसको स्मार्टली सॉल्व कर पाओ, ना कि आप वहाँ पे उसमें टाइम अपना कंज्यूम करो। ओके, देखेंगे हम अपने थर्ड क्वेश्चन को। यहाँ पर एक बगीचे में कंगारुओं के 48 यानी कि कंगारुओं के कितने हैं, 48 पद चिन्ह होते हैं, पैरों के निशान, ठीक है। खरगोशों के 12 हैं, खरगोशों के कितने हैं, 12 पद चिन्ह हैं, और बत्तख के 40 पद चिन्ह हैं, कितने हैं, 40 पद चिन्ह हैं। तो बगीचे में क्रमशः कितने कंगारू, कितने खरगोश और कितने बतख खड़े हैं। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना आपको, आपको बस ये पता होना चाहिए कि कंगारू के पैर कितने होते हैं, बतख के कितने होते हैं और खरगोश के कितने होते हैं। तो सभी को पता है कि कंगारू के पैर कितने होते हैं, चार होते हैं, और टोटल आपके पास कितना है, 48। तो आपका 48 बाई जब 4 हो जाएगा तो कितना होगा आपका, बराबर यहाँ पे कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। कितना आ जाएगा, क्योंकि ट्वेल्व फोर आपका कितना होता है यहाँ पे, 48 होता है। तो आपको पता चल गया कि ट्वेल्व आपके क्या है, ट्वेल्व आपके क्या है, कंगारू। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारा कंगारू इन्होंने पहले पूछा है ना, यहाँ पे हमने कितने कंगारू। और एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जिस सीक्वेंस में ये आपसे पूछ रहे हैं आपको उसी सीक्वेंस में जवाब देना। अगर इन्होंने कंगारू पहले पूछा है तो आपको कंगारू ही पहले वहाँ पे देखना है। तो यहाँ पे बारह पहले आएगा आपका, यानी कि या तो ये होगा या तो ये होगा, तो ये दोनों ऑप्शन यहाँ पे आपके इसमें कट जाते हैं। अब हम देखेंगे अपना नेक्स्ट, यानी कि अब ये कह रहे हैं कि खरगोशों के अब कितने पद चिन्ह हैं, बारह पद चिन्ह हैं। ओके, तो खरगोश के कितने होते हैं यहाँ पे, बारह पद चिन्ह हैं, और खरगोश के पैर कितने होते हैं, चार पैर होते हैं, सभी को पता है। टोटल कितने हैं, बारह। तो चार का भाग जब बारह में लगाएंगे तो कितना बचेगा, तीन, यानी कि जो आपका सेकेंड ऑप्शन होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, तीन होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो ये हमने दो लगाए थे ना, तो यहाँ पे छः है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा, ये हमारे पहले ही गलत हो चुके हैं, आपका स्मार्टली वर्क हो गया, ऑप्शन आपका थर्ड सही हो गया, हमें आगे का निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन को क्या कर सकते हो, बहुत ही जल्दी सॉल्व कर सकते हो। ओके, देख आयताकार खेत की जो क्या है लंबाई है चार सेंटीमीटर और चौड़ाई तीन सेंटीमीटर, यानी कि चार और तीन सेंटीमीटर है। इस खेत के कोने से एक सेंटीमीटर भुजा वाला एक छोटा वर्ग काट लिया जाता है। मानो लो यहाँ पे कोई एक आयत बना है, आयत की प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, आमने सामने की भुजाएँ इसकी बराबर होती हैं, प्रत्येक कोण आपका जो है 90 डिग्री का होता है। तो आपका जो आयत हो गया, इस वर्ग हो गया, स्क्वायर वगैरह, है ना, ट्रायंगल्स हो गए, आपके कितने टाइप्स के होते हैं, क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती है, आपको वहाँ पे पता होनी चाहिए, है ना। तो ये हमारा कितने का है, फोर सेंटीमीटर और ये थ्री सेंटीमीटर। अभी हमसे कह रहे हैं कि एक सेंटीमीटर भुजा वाला एक छोटा वर्ग काट लिया जाए कोने से इसके, यानी कि ये भी एक है और आपकी ये भी क्या है, एक है। ओके, तो अब हम क्या कह देखेंगे यहाँ पे, तो वर्ग काटने से पहले आयताकार क्षेत्र की सीमा की लंबाई, सीमा मतलब होता है परिमाप उसका, ओके। काटने के बाद क्षेत्रफल, आयताकार क्षेत्र की सीमा की लंबाई का अनुपात क्या होगा, यानी कि अगर ये है तो ये कितना होगा, और इसके बाद अगर हम इसको काट देंगे, यहाँ से इसको हटा देंगे, तब इसका जो परिमाप है कितना होगा। तो हम दोनों का परिमाप पहले यहाँ पे क्या करेंगे, देख लेंगे। तो मान लो आपका ये एक आयत है, ये आपकी चार है, ये तीन है, और ये चार है और ये तीन है, क्योंकि आमने सामने की भुजाएँ आपकी क्या होती है, बराबर होती है। परिमाप हमेशा समझो, परिमाप क्या होता है, परिमाप आप किसी एक बिंदु से यहाँ से आपने चलना स्टार्ट किया, आप यहाँ गए, यहाँ से फिर आप यहाँ डायरेक्ट उसी बिंदु पे आ गए, तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, ये जब आप पूरी उसकी परी मतलब बाहरी, परिधि बाहर की, ठीक है, और माप मतलब उसका माप, तो इसका क्या हो जाएगा, वैसे अगर आप मतलब फॉर्मूले से करना चाहो तो two into L plus B होता है, क्या होता है, एल प्लस बी, बट हमें ऐसे नहीं करना है, हम अभी क्योंकि बहुत ही ईजी क्वेश्चन है तो हम ऐसे ही कर लेंगे। चार चार ये आठ हो गया और तीन तीन छः, तो आठ और छः कितना हो जाता है आपका, आठ और छः आपका हो जाएगा यहाँ पे फोर्टीन, ठीक है। अब हम देखेंगे यहाँ पे अपना जो दूसरा, मान लो अब मान लो यहाँ पे आपका ये आयत है, ये आपका चार है और ये आपका क्या है, तीन है यहाँ पे, ओके। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ पर एक सेंटीमीटर इधर और एक इधर से, एक इधर से और एक इधर से हमने यहाँ पे एक वो क्या काट लिया है, हमने यहाँ पे हमने अपना काट लिया है वर्ग। तो हमारा ये जो पोर्शन है यहाँ से, ये यहाँ से इसको मिटा देंगे, क्योंकि अब ये हमारे पास क्या है, नहीं है, ये हमने यहाँ से कट कर दिया इस वर्ग को। अब हमें इसकी परिमाप बतानी है, तो देखना आप इसकी परिमाप हम कैसे नॉर्मली बहुत ही ईजी तरीके से निकाल सकते हैं। तो एक तो फोर हो गया, ठीक है, और ये एक आपका क्या हो गया, थ्री हो गया, है ना। अब वहाँ से आपका एक ये वाली देखो फोर हो गई और ये वाली, ये तो हमारे पास पूरी है ना दोनों, और इसमें से कट गया तो इसमें थ्री में से कट गया तो कितना बचा, टू बचा, और यहाँ फोर में से कट गया तो कितना बचा, थ्री बचा। अब इसको जोड़ लो, चार दो छः और छः कितना हो गया हमारा, बारह, गया आपका कितना, बारह, ठीक है। अब ये हो गया। अब देखेंगे हम इसके बाद, क्योंकि देखो अभी तक हमारी जो बाउंड्री थी यहाँ पे, तो हमने ऐसे डायरेक्ट इसको यहाँ से मिला लिया था बाउंड्री, लेकिन अब हमारे पास एक एक ये भी तो बचा है ना यहाँ पे। ये जब हम देखो अब हमारे पास बाउंड्री कितनी बची है आप उसको देखना, इसको हम हटा देंगे यहाँ से, ये हटा दिया हमने इसको, तो देखना अब हमारे पास परिमाप कितना बचा है उसको देखेंगे। तो एक हम यहाँ से चले, ठीक है, तीन हम यहाँ से चले, तीन यहाँ से चले, चार यहाँ से चले और उसके बाद फिर से हम दो यहाँ से चले, एक यहाँ से, यानी कि जो हमारा यहाँ यहाँ पे एक एक कम हुआ है तो वो हमारा फिर से यहाँ पे हमें क्या मिल गया, प्लस मिल गया है। तो ट्वेल्व में प्लस टू कर देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। यानी कि दोनों का आपका जो परिमाप है तो वो कितना आया है, फोर्टीन और फोर्टीन। अब इन्होंने हमसे पूछा क्या है, सीमा की लंबाई का अनुपात, रेशियो पूछा है, तो फोर्टीन, फोर्टीन का रेशियो मतलब वन रेशियो वन, ओके। तो आपका आंसर हो जाएगा वन रेशियो वन। कौन सा है आपका इसमें, थर्ड वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा, ओके। चलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट देखेंगे हम यहाँ पे, शान दो लीटर दूध को तीन बोतलों में इस प्रकार डालना चाहता है कि पहली बोतल में एक बटे दो दूध, यानी कि शान के पास कितना लीटर दूध है, दो लीटर यहाँ पे उसके पास क्या है, मिल्क है। वो उसके पास कितनी बोतलें हैं, तीन बोतलें हैं, ओके। तो पहली बोतल में वो क्या करता है, एक बटे दो का मतलब होता है आधा। अब दो का एक बटे दो यानी कि एक लीटर, ठीक है, दो का एक बटे दो, तो दो से दो जाएगा, हमारा कितना बचा, एक लीटर यहाँ पे बच गया। तो एक लीटर उसने एक बोतल में भर दिया, हमारे पास रिमेनिंग मिल्क कितना है, एक लीटर बचा हुआ है। अब हम देखें तो वन माइनस थ्री बाई आपका कितना हो जाएगा, फोर, यहाँ पे वन, तो ये हमारा फोर आ गया। वन से हम फोर में डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, फोर, तो फोर बन जा फोर यहाँ पे, ओके। उसके बाद हम फोर से इसको डिवाइड करेंगे तो वन टाइम जाएगा, फिर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे इसको तो ये हो जाएगा हमारा यहाँ पे थ्री। तो ये हमारे पास कितना बटा अब, एक बटे चार, यानी कि हमारे पास जो दूध बचा है जब उसने तीन बटे चार डाल दिया तो एक बटे चार। अब मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगी कि जो आपका एक लीटर बराबर होता है वो आपका होता है one thousand millilitre M L, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर हम देखेंगे तो हमारे पास वन थाउजेंड का, वन थाउजेंड मिलीलीटर का कितना बचा है, एक बटे चार भाग, यानी कि एक बटे चार भाग हमारे पास बचा हुआ है। तो इसका एक बटे चार कितना होगा, चार और टू फाइव ज़ीरो, यानी कि आपका हो जाएगा टू फिफ्टी एम एल, ठीक है ना। अब हमारे पास एक हज़ार, इसका एक हज़ार का एक बटे चार कितना होगा, टू फिफ्टी एम एल हमारे पास क्या हुआ है, मिल्क हमारे पास बचा हुआ है, ओके। तीसरी बोतल में बचे हुए दूध की मात्रा एक बटे पाँच मात्रा हो, और जब जो आपकी तीसरी बोतल बची है हमारे पास मिल्क कितना बचा है, two fifty M L, M L, okay. और उसमें से हमें क्या वन बाई फाइव अब दूसरी तीसरी बोतल में भरना है, तो फाइव से इसको काटेंगे तो यहाँ पे कितना होगा फिफ्टी, यानी कि टू फिफ्टी का वन बाई फाइव होता है आपका फिफ्टी एम एल। तो जब आप एक में आपका है कितना फिफ्टी एम एल, तो आपके पास तीनों बोतलें भरने के बाद शान के पास कितना मात्रा में दूध बचेगा, तो हमने एक लीटर भर दिया, प्लस सात सौ पचास एम एल भर दिया, प्लस पचास एम एल भर दिया, तो टोटल हो गया आपका अट्ठारह सौ M L, okay. और आपसे आंसर भी देखो एम एल यानी कि मिलीलीटर में ही पूछा गया है, तो आपके पास दो हज़ार था, दो, दो लीटर का मतलब दो हज़ार एम एल, तो दो हज़ार में से आप अट्ठारह सौ को माइनस कर दोगे तो आपका ऑप्शन इसमें वन इसमें सही हो जाएगा। देखो मुझे टाइम लग रहा है क्योंकि मैं सोच रही हूँ मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट समझा सकूँ जिस तरीके से आपको वहाँ पे क्वेश्चन को करना है, ओके। आप इसको एक मिनट क्या, आप इसको आधा मिनट में भी कर सकते थे डायरेक्ट। आपको देखो अगर आपको पता हो कि एक लीटर में कितने मिली लीटर होते हैं, है ना, इस तरीके की जो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं वो आपको पता होने चाहिए। देखेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पर। वरुण के पास क्या है, एक दस रुपए का नोट है, वह छः रुपए का एक पेन खरीदता है, तो आप उसके पास कितने रुपए बच रहे हैं, चार रुपए हैं। दुकानदार उसे एक और दो रुपए के कुछ सिक्के लौटाता है, उसे कितने सिक्के प्राप्त हुए। अब दुकानदार अगर उसे दो दो के ही चार, दो दो के सिक्के दे देता तो उसके पास दो सिक्के दो दो के हो जाते, बट उसने क्या कहा कि उसे एक और दो रुपए यानी कि एक का भी देगा दो का भी देगा, तो दो का तो एक ही हो गया। अब एक एक के उसके पास दो में से कितने हो जाएंगे, दो, तो उसके पास टोटल सिक्के कितने हो जाएंगे यहाँ पे तीन, ठीक है। तो उसे कितने सिक्के प्राप्त हुए, उसको तीन सिक्के प्राप्त हुए। इस टाइप के बहुत ही इजी क्वेश्चन आएंगे, तो घबराने की जरूरत नहीं है, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप उनको करिएगा और हंड्रेड परसेंट आप उनको कर पाएंगे। और आपको कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हो, मैं सभी के कमेंट्स का रिप्लाई करती हूँ। छह क्रमागत संख्याओं का योग कितना है, फोर्टी फाइव है। छह क्रमागत संख्याओं में से पहली तीन संख्याओं के वर्गों का योग क्या है। एक चीज हमेशा ध्यान रखना, आपको क्वेश्चन बहुत ही शांत माइंड से पूरा पढ़ना है, ओके। आपको कभी भी ऐसा नहीं है कि अधूरा क्वेश्चन छोड़ के और आप अपने चीज़ों को वहाँ पे करने लगो, नहीं, आपको क्वेश्चन पूरा पढ़ना पड़ेगा, ओके। तो हम देखेंगे यहाँ पे छह क्रमागत संख्या है और उनमें हमें तीन जो संख्याएं पहले की हैं, तो इसके लिए हमें क्या है, वो पहले तो छह वो संख्याएं हमें निकालनी पड़ेंगी। अब क्रमागत, क्रमागत का मतलब होता है क्रम से आगत, यानी कि क्रम से आने वाली। तो हम इसमें मान लें, यानी कि हम फर्स्ट संख्या अगर x मानते हैं तो आपकी दूसरी हो गई वहाँ पे x plus one, okay, फिर हो गई आपकी x plus two, उसके बाद हो गई आपकी x plus three, कितनी हो गई हमारे पास एक दो तीन चार, अब उसके बाद है x plus four, उसके बाद है आपकी x plus five, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं है मैं इनको बैक करके लिखती हूँ, तो आपके पास x plus five तक हो गई हैं यहाँ पे संख्याएं। अब जब आप इनको जोड़ोगे यहाँ पे तो कितनी हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः एक्स हो गया आपका, कितना हो गया सिक्स एक्स प्लस आपका कितना है एक दो एक तीन तीन छः चार दस, दस और पाँच पंद्रह, यानी कि आपका कितना आ गया यहाँ पर हम लिखेंगे सिक्स एक्स प्लस फिफ्टीन, और ये किसके बराबर है, फोर्टी फाइव के बराबर है, इनका योग जो कि आपका क्वेश्चन में दिया गया है यहाँ पे, ओके। अब सिक्स एक्स हमारे पास है तो हम फोर्टी फाइव में से फिफ्टीन को माइनस करेंगे तो आपका कितना बचेगा थर्टी, तो एक्स बराबर हमारा कितना आ जाएगा सिक्स फाइव ज़ा यहाँ पे थर्टी, यानी कि एक्स बराबर आपके पास कितना आ गया, फाइव आ गया। अब हम निकालेंगे अपनी संख्याओं को, तो आपने एक तो फाइव आ गया, फाइव ही मानी थी, उसके बाद फाइव में एक जोड़ोगे तो छः, फिर सात, फिर आठ और फिर नौ और फिर उसके बाद दस, एक दो तीन चार पाँच छः, छः संख्याएं हो गई। अब आपको संख्याएं पता चल गई। अब उन्होंने बोला है हमसे छह क्रमागत संख्याओं में से पहली तीन संख्याओं के वर्गों का योग। पाँच का वर्ग कितना होता है पच्चीस, छः का कितना होता है थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस, और सात का होता है आपका फोर्टी नाइन यानी कि उनचास। तो जब हम इनको जोड़ेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, आप जोड़ के देख लीजिएगा, आपके पास आ जाएगा नाइन सिक्स और फाइव, छः पाँच ग्यारह और नौ जीरो और तीन चार तीन सात दो नौ एक दस, यानी कि आपके पास जो आंसर आ जाए दस एक ग्यारह, आपके पास आंसर जो आ जाएगा वो आपका आ जाएगा फर्स्ट एक सौ दस, इसको जोड़ने से हो जाएगा। ओके, चलेंगे हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, देखेंगे उसको हम। एक एक अभाज्य संख्या नहीं है, तो बिल्कुल सही बात है। देखो अब आप कैसे जान पाओगे ये सही है या गलत है, इसके लिए आप जो अभाज्य संख्याएं होती हैं आपको उनका कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अभाज्य संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो कि स्वयं से, ठीक है, और प्लस वन से कटें, उनके दो गुणनखंड होने चाहिए, स्वयं से और एक से कटती हैं, उनको हम कहते हैं अभाज्य संख्याएं। अब एक हमारी अभाज्य संख्या क्यों नहीं है, क्योंकि एक स्वयं ही एक है, अब इसके लिए कोई दूसरा गुणनखंड हमारे पास नहीं है, इसलिए आपकी ये अभाज्य संख्या नहीं है। ओके, भाज्य भी नहीं है और भाज्य भी नहीं है, भाज्य के लिए तो आपके कम से कम तीन गुणनखंड होने चाहिए, है ना, तो आपके दोनों ही ऑप्शन इसमें क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। ओके, देखेंगे हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तीन बीसवें का दो तिहाई है, तीन बीसवें मतलब कि थ्री बाई ट्वेंटी। ओके, अब इसका क्या है, दो तिहाई, इसका दो तिहाई कितना होगा, तो जब इस तरीके से आता है तो इसका मतलब यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो तीन से तीन आपका कट जाएगा। ओके, तो ये रह जाएगा आपका दो बीसवां, कितना रह जाएगा, दो बीसवां, यानी कि आपका फर्स्ट ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। ओके, चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, गीता सौ मीटर की तार से एक जमीन पर बाड़ लगाना चाहती है, उसे किस आकृति की भूमि पर बाड़ लगाना चाहिए ताकि उसके पास अधिकतम क्षेत्रफल की भूमि हो। तो इसमें आपका त्रिभुजाकार नहीं होगा बल्कि क्या हो जाएगा, वर्गाकार। इसका आपका सेकेंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। ओके, कुछ क्वेश्चंस देखो, ये क्वेश्चन इसमें आपको अगर करने बैठोगे ना तो आपको कम से कम आपके पाँच मिनट जाने वाले हैं, इतना लेंदी, क्योंकि आपको यहाँ पे सौ मीटर की तार के हिसाब से आपको इसका सबका चेक करना पड़ेगा यहाँ पे। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं जो आपका बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करें, तो एक आध क्वेश्चन पे आप क्या कर सकते हो, तुक्का वगैरह भी यहाँ पे लगा सकते हो। ओके, मैं आपको वो ट्रिक्स बताती हूँ जिस तरीके से मैं अपने क्वेश्चंस को वहाँ पे करती थी। देखेंगे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। शिक्षिका ने स्वरा को दो आकृतियां दी, समचतुर्भुज और एक पतंग। उसने उस आकृति का नाम बताने को कहा जिसमें अधिक रैखिक सममिति हो।
ठीक है, उसने जवाब दिया। अब आपकी एक टीचर हैं, देखो सबसे पहले अब समझना होता हमें सममिति क्या होती है। मान लो मैंने यहाँ पे एक क्या बनाया, आयत बना दिया, तो इसमें हम एक ही लाइन इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। सममिति, सममिति, सम मीन्स होता है बराबर और मिति मतलब कोई भी आकृति या मिति, तो यानी कि दो आकृतियां इसमें हो गई। अब हम समझेंगे अपने क्वेश्चन को। इन्होंने क्या कहा है हमसे, एक समचतुर्भुज दिया है, तो समचतुर्भुज की आपकी क्या होती है, चारों भुजाएं यहाँ पर बराबर होती हैं, ओके। और इन्होंने एक आपको दी है क्या, पतंग यानी कि काइट। अब देखेंगे हम इसमें अपनी सममिति की सममिति इसमें किस तरीके से बनेगी। अब देखो काइट में क्या होता है, आपका ये वाला भाग और ये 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 बराबर होती है और नीचे वाला आपका थोड़ा सा बड़ा होता है, तो आपका ये वाला इसमें बराबर होता है। अब सममिति इसमें आपकी क्या होगी, एक ही लाइन यहाँ पे ऐसी है जो इसको सममिति में करेगी। अगर आप यहाँ से इसको मिला दोगे तो ये आपकी छोटी और बड़ी हो जाएगी, बट आपका जो समचतुर्भुज होता है वो क्या है, वो आप उसकी चारों भुजाएं आपकी क्या होती हैं, बराबर होती हैं। तो उसको हम दो तरीके से सममिति में दिखा सकते हैं। अगर आप इस तरीके से लाइन करोगे तब भी आपकी वो दो पार्ट्स में बराबर डिवाइड होगी, और अगर आप इस तरीके से लाइन करोगे तब भी आपकी दो पार्ट्स में बराबर डिवाइड होगी। तो ठीक है, तो इसमें जो आपका ऑप्शन आ जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, समचतुर्भुज, यानी कि समचतुर्भुज आपका ऐसा है जिसमें कि समितियां क्या है, ज़्यादा होती हैं। देखेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। से एक बस हर आधे घंटे में टर्मिनल से निकलती है, ओके। एक पूछताछ क्लर्क ने एक यात्री को बताया कि 10 मिनट पहले ही बस निकल चुकी थी और अगली बस पूर्वाह्न, पूर्वाह्न का मतलब होता है आपका ए एम, 9:25 पर निकलेगी, ठीक है। तो पूछताछ क्लर्क ने यह जानकारी यात्री को कब दी होगी, यानी कि आधे घंटे का बस में क्या है, डिफरेंस है, है ना। और उसने क्या कहा कि 10 मिनट पहले ही निकल चुकी है, तो नौ पच्चीस, नौ पच्चीस पे उसने जानकारी दी है, यानी कि 10 मिनट पहले। तो इधर साइड इसके पास कितने बचे हैं, 20 मिनट बचे हैं, ठीक है। तो 9:25 में से जब आप 20 मिनट को माइनस करोगे, देखो समझो, जैसे मान लो उसने कहा है कि 9:25 ए एम पर निकलेगी दूसरी जो बस है आपकी। अब 9:25 ए एम से आधा घंटा आप पीछे आ जाओ तो कितना हो जाएगा आपका, आठ बज के पचपन हो जाएगा। उसके बाद उसने क्या कहा कि 10 मिनट पहले ही निकली, यानी कि 10 मिनट आपके उधर डिवाइड हो गए, तो आपके कहाँ पे पहुँच गए आप, आठ पचपन से नौ पाँच पर, ठीक है। नौ बजने तक पाँच मिनट और उसके बाद नौ पाँच, तो आपके पास दस मिनट यहाँ पे ये हो गए। तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, nine zero five A M पर क्लर्क ने ये जानकारी यात्री को वहाँ पर दी होगी। चलेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है आपका फोर्टी थ्री, इनमें से कौन से आयत का परिमाप सबसे अधिक हो सकता है। इन्होंने यहाँ पे हमें कुछ ऑप्शंस दिए हैं, उसके हिसाब से ये हमसे पूछ रहे हैं कौन सा ऐसा आयत है जिसका कि परिमाप सबसे ज़्यादा होगा।
देखेंगे हम इसमें आयत जिसका क्षेत्रफल 60 वर्ग सेंटीमीटर है और एक भुजा एक सेंटीमीटर है, यानी कि आयत का क्षेत्रफल पहले तो क्या होता है, एल इंटू वी, क्या होता है, एल इंटू वी। तो यहाँ पर अगर इसका क्षेत्रफल वर्ग सेंट, तो इसका मतलब एक इसकी लंबाई ये है और इसकी चौड़ाई क्या है आपकी, एक है, ओके। तो उन्होंने परिमाप पूछा है हमसे। परिमाप अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस करा था, परिमाप कहते किसे है, परि मतलब बाहर की और माप मतलब आपकी इकाई, माप जो भी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे सिक्स टू इंटू वन, तो इसका जब हम परिमाप निकालेंगे तो टू इंटू यानी कि साठ साठ एक सौ बीस और प्लस इसका दो गुना, तो ये हो जाएगा एक सौ बाईस। कितना हो जाएगा, एक सौ बाईस। तो आपका यहाँ पे कितना हो गया है, 122 हो गया है, ठीक है। इसको ध्यान रखिएगा। अब हम देखेंगे आगे, आयत जिसका क्षेत्रफल 60 वर्ग सेंटीमीटर और एक भुजा 2 सेंटीमीटर है, यानी कि आपका 60 वर्ग सेंटीमीटर क्या है, इसका क्षेत्रफल है और एक भुजा इसकी 2 सेंटीमीटर है, तो यानी कि 2 सेंटीमीटर क्षेत्रफल होता है आपका एल इंटू वी, ठीक है। तो एक दो है मतलब सिक्सटी में दो, सिक्सटी में दो से डिवाइड करेंगे तो एक हमारी कितनी हो गई, थर्टी। तो यहाँ पर देखना आप थर्टी थर्टी कितना होता है आपका सिक्सटी और फिर टू टू आपका हो जाएगा यहाँ पे फोर, तो सिक्सटी फोर आएगा इसका परिमाप, तो ये कम है। इस तरीके से जैसे ही आपकी भुजाएं बढ़ती जाएंगी तो यहाँ पे आपका जो परिमाप है वो क्या होगा, घटता जाएगा। इसलिए आपका ऑप्शन इसमें जो सही हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन, ओके। देखेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट है हमारा, डॉक्टर ने अमन को रोज पर्याप्त मात्रा में पानी पीने की सलाह दी। वह नियमित रूप से एक दिन में चौदह ग्लास पानी पीता है, ठीक है। एक दिन में कितना पानी पीता है, चौदह ग्लास पानी पीता है। यदि ग्लास की क्षमता तीन सौ मिलीलीटर है तो एक सप्ताह में कितने लीटर पानी पिएगा, ओके। यानी कि चौदह गिलास एक दिन में पीता है तो तीन सौ मिलीलीटर का है तो एक दिन में कितना हो जाएगा, फोर्टी टू और दो जीरो, ओके। तो इतना एक दिन में पीता है। अब हम इसमें क्या करेंगे, सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो जीरो फोर और उसके बाद वन और ट्वेंटी नाइन, तो twenty nine four double zero, हम इसको दोबारा लिख लेते हैं यहाँ पे twenty nine four double zero, okay. अब ये आपका क्या आ गया है, ये आपका मिलीलीटर आया, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो क्षमता दी वो मिलीलीटर में दी, वो पूछा हमसे किसमें है, लीटर में। आपको यूनिट हमेशा ध्यान रखना, यूनिट की वजह से बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं, क्योंकि उन्हें मीटर लीटर इसमें समझते नहीं, उन्हें लगता है यही जो पूछा गया था वही यहाँ पे है। तो इसलिए आपको इन सारी चीज़ों पर थोड़ा थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, है ना। तो अब हम क्या करेंगे, देखो एक अभी मैंने आपको बताया था एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होते हैं, तो इनको हमें लीटर में कन्वर्ट करने के लिए वन थाउजेंड से यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। दो से ये कट जाएगा, उसके बाद टेन की वजह से यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा, तो twenty nine point four litre कहाँ पे है आपका, सेकेंड ऑप्शन जो इसमें आपका है सही हो जाएगा, ओके।
चलेंगे आज के हम लास्ट क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन को हम देखते हैं और उसके बाद जो आपके पेडागोजी के क्वेश्चन है वो वीडियो भी आपका कल तक सुबह तक अपलोड हो जाएगा। ओके, तो आप लोग पढ़ते रहिएगा, आराम से अपनी तैयारी को करते रहिए और आपका कोई भी डाउट है आप मुझे बेझिझक मैसेज कर सकते हो वहाँ पे कमेंट सेक्शन में। मैं आपका जितना भी डाउट है मैं ट्राई करूँगी कि मैं आप सब लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाऊँ। वो वन लिखा है यहाँ पे कि बीच वाले अक्षर द्वारा बनने वाले कोण की पहचान कीजिए। ओके, तो इससे पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि कोण होता क्या है, कितने डिग्री माप होगी तो उस कोण को हम कहते क्या हैं वहाँ पे, है ना। तो जब एन देखो हम देखते हैं एन बना है एन, है ना, तो देखो 90 डिग्री आपका सीधा होगा, तो ये सीधा तो है नहीं, और जो 90 डिग्री से कम के फिर चाहे आपका ये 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 जितने भी आपके बनेंगे ये आपके क्या कहलाते हैं, एक्यूट एंगल यानी कि न्यून कोण कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं, न्यून कोण। तो हमने दो समझ लिए, अगर आपका ऐसे है तो आपका ये 90 डिग्री यानी कि इसको हम क्या कहते हैं, समकोण कहते हैं, और 90 डिग्री से छोटे होते हैं उनको न्यून कोण कहते हैं, और अधिक कोण कहते हैं हम जो 90 डिग्री से, देखना अभी देखते हैं हम इसमें, जो कि आपका 90 डिग्री से और 180 के बीच में होता है। अब ये आपका यहाँ से यहाँ तक क्या है, 90 डिग्री, और ये आपका सीधी लाइन क्या होती है आपकी 90 90 के दो हो गए तो आपकी 180। अब जो आपका यहाँ से यहाँ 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 180, 180 से और 90 के बीच में जो होते हैं वो आपके कौन से होते हैं, अधिक कोण होते हैं। कौन से होते हैं, अधिक कोण होते हैं। पूरक कोण वो कोण होते हैं जिन दो कोणों का आपका एडिशन यानी कि योग कितना होता है, 90 डिग्री होता है, उनको हम पूरक कोण कहते हैं। तो ये सारे आपको पता होने चाहिए, तभी आप वहाँ पे ऑप्शंस को चूज कर पाओगे। तो एन में क्या है आपका न्यून कोण, यहाँ पे ऑप्शन आपका वन सही हो जाएगा। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि मैं आप लोगों को समझा सकूँ और I hope आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की आपको इंपॉर्टेंट वीडियो यहाँ पर मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में कुछ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखिए और अपनी प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखिएगा और एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ पढ़ते रहिए। पेपर आपका अवश्य ही क्लियर होगा। ओके, तो ऑल द बेस्ट और थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।